आज हम गोटुल गराम बेहंगा में हैं जहां गोटुल उनिवर्सिटी की कलपना की गई है जहांपर स्वास्त सम्मंदी रोजगार, सरोजगार, इस्तादी की बाताईं यहां पर होंगी किर्शी सम्मंदी यहां स्वास्त का उपचार तो अब आरंब होई गया है परमपरी जड़ीबुटी के माध्यम से लेकिन चुकि यह ग्रामिट छेत्र है जहां पर पसुओं के बारे में भी उनके स्वास्त की जानकारी या स्वास्त समंदी पसुओं की बीमारियों के समंद में तो यहां पर ए एक विधा और जुड रही है उसमें यहां पर कुमारी आसा सैयामजी है जो विटनरी से रिलेटेट सेवा देने के लिए यहां तत्पर है घोटुल ग्राम में इनकी सेवा हैं सदेव रहेंगी है इसलिए हम आज उने से पूछेंगे कि किस तरीके से आप यहां पर गोटूल ग्राम में सिवाई देंगी अपना नाम बता है जी मैं कुमारी आसस सयाम जी मैं पशुपालन विभाग में पंचायद गौसेवक हूं अभी बरतमान में अमगव पंचायद ग्राम बेजूली में पोस्टेड हूं एक प् पर जो भी बाहर से जो किसे होता है बैक्सिनेशन जो भी बिमारी के थ्रूप की जाएगी और जो भी उसकी लक्षड है उसके आधार पर आप तो आपने कहीं ट्रेनिंग ली है क्या जी मैं पासुपालन विभाग में पहले बिलाक तुस्तर में थी भौसेवक बाद में आर में आपको नहीं लिया गया क्या बात है तो अभी तो गवर्मेंट ट्रेनिंग है और प्राइविट काम करती हूं और अभी जो भी मांदे हैं जहां मैं पंचायत में काम करती हूं पंचायत के द्वारा ही मांदे हैं तो यह बताएं यह गोटुल ग्राम है गोटुल में हर तो पूरा इलाज उनका करने में सक्षम है तो बहुत अच्छी बात है यहां सिवाएं आप देंगी समय समय एक निर्धारीत रहेगा यहां दो या तीन दिन आपका निर्धारीत रहेगा आसपास जो भी लोग हैं जो सुन रहे हैं इस बात को तो यहां आकर आपकी सेवाएं लेंगे आपके जो पसुओं को यहां पर लाकर उनका उपचार कराएंगे तो बहुत-बहुत धनवाद और आप गोटुल ग्राम में आकर गोटुल को पसुद से सम्मंदित स्वा पसुदान के लिए आपको धन्यवाद एक बार फिर अपना नाम और परचे बताएं मैं कुमार यासा सिया मैं काम करती हूं बर्तमान में मैं अमगाव पंचायद ग्राम विजमुली में पोश्टेड हूं दो जगा प्रवार हूं पोड़े पंचायद में भी हूं और जो भ बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो ये जो योगदान इस गोटुल ग्राम बहंगा मैं पशुओं से सम्मंदित जो चिकित्सा है या पशुओं के विकास के लिए जो भी चीज़े हैं आप बहुत बढ़िया योगदान देंगी गोटुल ग्राम आपको सदय याद करेगा हम तो चाहते हैं कि आप इस थाई रूप से यहाँ पर एक अपना दवा खाना खोल लें और यहीं से रहकर आप पसु सेवा में रहेंगी क्योंकि गाय माता कहते हैं तो इस माता की सेवा में आप सजग हैं इसके लिए मैं आपको बार-बार धन्नवाद देता हूं गोटुल